नीड, ड्रीम, कंप्रमाइज और मजबूरी ये इनसान के जीवन में एक ऐसे घटित होने वाले पहलो है जिन से निगलना हरा आत्मी के लिए बसकी बात नहीं हो पाती है लेकिन अगर थोड़ा सा फोकस किया जाए तो इनसान की जरूरते जो होती है वो आटोमेटिक फूरो होती है अगर वो व्यक्ति ड्रीम के लिए काम करें चाहत के लिए लेकिन जादतर लोग ड्रीम से पहले कंप्रमाइज को ले आते हैं और इस सरीर को कष्ट देनी की बजाए आईडियाज पर काम करनी की बजाए जरूरत पर सिमटके रह जाते हैं 10,000, 20,000, 15,000 रुपिय को अपने लिए sufficient मानते हैं लेकिन पता जब चलता है जब कोई मजबूरी आती है जब मजबूरी आती है तब उसे एसास होता है कि मेरे पास तो कुछ है नहीं मैंने तो कुछ कमाया नहीं कास मैं अगर अगर अपने साहत के लिए सपने के लिए बड़ी सोच के साथ मैं काम करता तो आज मेरे सामने ये मजबूरी आकर खड़ी नहीं होती और मैं फुल्फिल जिंदिगी जीता साथियों जीवन में अगर आपको बड़ा आदिमी बनना है सक्चेज बनना है तो अपने सपने के लिए काम करो जरूरत आटोमेटिक पूरी होगी और कभी भी आपके सामने मजबूरी नाम का सब दनी आएगा क्योंकि जब मजबूरी आती है तो इंसान के जीवन में बहुत सारी कटनाया लेकर आती है